नमस्कार, मैं शालिनी झा और आप देख रहे हैं O News हिंदी। इन दिनों Bollywood की मूवीज को बॉयकॉट करने का ट्रेंड काफी जोरों पर है। ऐसे तमाम Bollywood के स्टार्स हैं जिनकी फिल्मों को जनता कई बार बॉयकॉट कर चुके हैं। अभी हाल ही में Aamir Khan और करीना कपूर खान की आने वाली film Laal Singh Chaddha को बॉयकॉट करने की मांग उठी थी, जिसे रिलीज होने से पहले ही जनता ने यह साफ कर दिया कि हम Aamir Khan की Laal Singh Chaddha को थिएटर में देखने बिल्कुल भी नहीं जाएंगे। अब जहां Laal Singh Chaddha को बॉयकॉट करने की मुहिम अभी भी खत्म नहीं हुई है, इसी लिस्ट में Bollywood की एक और बड़ी मूवी अब शामिल हो गई है। जी हां, वो मूवी और कोई नहीं बल्कि Laal Singh Chaddha के साथ रिलीज होने वाली मूवी Raksha Bandhan है। इस मूवी में Akshay Kumar नजर आने वाले हैं, जिन्हें जनता राष्ट्रवादी अभिनेता के तौर पर देखते हैं। लेकिन सवाल यह है कि जब लोग Akshay Kumar को इतना पसंद करते हैं तो उनकी इस फैमिली मूवी को बॉयकॉट क्यों किया जा रहा है? तो चलिए मैं आपको बताती हूं इस मूवी को बॉयकॉट करने की पीछे की वजह क्या है और आखिर Twitter पर hashtag boycott Raksha bandhan movie क्यों ट्रेंड कर रहा है। वो वजह और कोई नहीं बल्कि इस फिल्म की राइटर Kanika Dhillon है, जिन्होंने अपने ऑफिशियल Twitter अकाउंट से वो सभी ट्वीट्स डिलीट कर दिए हैं जिसमें उन्होंने देश के खिलाफ कई ऐसी बातें कही थी जिस पर जनता अब उनसे जवाब मांग रही है। Twitter पर वो ट्वीट्स भले ही उन्होंने डिलीट कर दिया हो, लेकिन हम वो ट्वीट आप लोगों को दिखाएंगे कि आखिर इस ट्वीट में कनिका ने क्या कुछ कहा है। ये ट्वीट्स आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हैं जिसमें कनिका क्या कुछ कहती हुई नजर आ रही हैं। एक ट्वीट है 29 जून 2017 को, जिसमें उन्होंने लिखा है, गाय को बचाने के नाम पर 22 महीने में 19 हमले, दुखद, शर्मनाक। इतना ही नहीं, सीएए एनआरसी के प्रोटेस्ट के दौरान भी ये काफी एक्टिव नजर आई और काफी इन्होंने ट्वीट्स भी किए। साल 2020 में जब सीएए एनआरसी को लेकर प्रोटेस्ट होता है, उस वक्त कनिका मैडम लिखती हैं, ये हमारे देश की पुलिस संयम, डिसिप्लिन, वीरता का प्रमाण देते हुए, जब रेपिस्ट को इस देश में रियायत मिलती है तो प्रोटेस्टर्स को क्यों नहीं? मतलब इस ट्वीट से ये वो साफ कर रही हैं कि प्रोटेस्टर्स को जो प्रोटेस्ट कर रहे थे सीएए एनआरसी में, उन्हें पूरी तरीके से रियायत देनी चाहिए, उन्हें छूट देनी चाहिए। एक ट्वीट इन्होंने साल 2021 में किया है जहां इन्होंने लिखा कि अस्पताल के बिस्तर के इंतजार में पार्किंग में मरना, ये अच्छे दिन है। इंडिया सुपर पावर है और गौ माता का मूत्र पीने से कोविड चला जाएगा।
तो यही वो ट्वीट्स हैं जिन्हें हमने आपके साथ शेयर किया है और ये बताया है कि कनिका ने क्या कुछ अपने Twitter हैंडल से डिलीट किया है। लेकिन अब सवाल ये उठता है, जब मैडम ने इतने ट्वीट्स किए थे और सरकार से लेकर धर्म पर इतने सवाल खड़े किए थे, तब अचानक से उन्हें ये ट्वीट्स डिलीट करने की जरूरत क्यों पड़ी? कहीं ऐसा तो नहीं है कि इन्हें ये डर था कि अगर इनके फिल्म के रिलीज के वक्त इन्हीं के ये ट्वीट्स इनके लिए खतरा ना साबित हो जाए, पर हुआ तो कुछ उल्टा ही। एक तरफ इन्होंने अपने ट्वीट्स डिलीट किए तो दूसरी तरफ जनता ने इनके सारे पुराने ट्वीट्स को खंगाल दिया और कर दिया सबके सामने पेश। चूंकि अब देश की जनता ने यह साफ कर दिया है, वो ऐसी कोई भी फिल्म नहीं देखेंगे जिसमें एक विशेष धर्म को टारगेट किया जा रहा हो। ऐसे में कनिका की चतुराई उन पर ही भारी पड़ गई। आपको याद होगा कुछ दिनों पहले शमशेरा, रणबीर कपूर और वानी कपूर और Sanjay Dutt starrer film release हुई थी, जो बुरी तरीके से पिट गई। और तो और फिल्म के फ्लॉप होने के बाद इस फिल्म के अभिनेता संजय दत्त ने एक नोट जारी कर मूवी को बेहतर बताने में कोई कसर नहीं छोड़ा है और साथ ही यह भी कह दिया कि कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना। अब भाई आप कैसे भूल गए कि वो लोग, ये जनता है जो किसी मूवी को हिट या किसी मूवी को फ्लॉप करती है। खैर जाने दीजिए, हमारी नजर तो इस बात पर रहेगी जिस तरीके से Akshay Kumar की मूवी लक्ष्मी और पृथ्वीराज जैसी मूवीज फ्लॉप रही हैं, ऐसे में बॉयकॉट का असर उनकी आने वाले फिल्म Raksha Bandhan पर कितना पड़ेगा। इस पूरे वीडियो को लेकर आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसी खबरों के लिए हमारे चैनल O News हिंदी के साथ बने रहें। मुझे दीजिए इजाजत, फिर मिलेंगे एक नई खबर के साथ। धन्यवाद।